इन दोर की संस्था पुन्य की सदस्य रेसिदेंसी कोठी पर विरूद प्रदेश्वन करने पहच्छी प्रदेश्वन कर लहें लोगों कोई मांग है कि रेसिदेंसी कोठी का नाम बदल कर देवी अहलिया बाई होल कर कोठी रखा जाए गौरतलब है कि रेसिदेंसी कोठी के नाम बदलने का मामला पिछले कई दिनों से च्वर्चा में है जहां नगर निगम द्वारा रेसिदेंसी कोठी के नाम बदल कर शवाजी महराज के नाम पर रखने की बात कही गई थी वहीं पुने संस्था का कहना है कि देवी अहलिया भाई होलकर एक महान मराठा श्वासक थी जिन्होंने अपने राजुकी सीमाओं के बहार भारत भर के प्रसद तीरतो और स्थानों में मंदर बनवाए इसलिए रेसिदेंसी कोठी का नाम देवी अहलिया भाई के नाम पर होना च्वाही इसको लेकर आप मिले भी है महापूर जी और अचानक रखा गया हमें कल जानकरी प्राप्त होई है आज शाम को महापूर जी से मिलके आपन देने वारा है महराश्च में शुनाव में उसको लेकर इसी कुछ रांजिती चर रही है वह सटा है यह उनकी सोच क्या रही है यह तो वह जानते हैं लेकिन कहीं ना कहीं इसके राजिशन जरूर है क्या रहेगा आगे नहीं रूप आपका फिर में अगर शांती पून तरीके से हम लोग हमारी मांग रख रहा हैं इसले साल भी एक ऐसी पेस हुआ था जब एमाइसी की फर्स मिटिंग वी थी उन्होंने सईयों की ताह राज्य स्कूल का नाम चेंज करने का पस्ताव लिया कि अगर आपको नाम चेंज करने में कोई आपती नहीं है आप लेकिन अगर देविया भाई उत्पर के नाम से इसको करें तो यह बहुत अच्छी वात